में आज की वीडियो एक यूनिक वीडियो है इसमें मैं बताने वाली हूँ आप एलोवे रखो कैसे आज एक क्लीजर, टोनर, स्प्रवर और मॉश्राइजर के हिसाब से उसके हैं सबसे पहले एलोवेरा लीफ लीजिए आप चाहे तो एलोवेरा जेल भी यूज कर सकते हैं एलोवेरा लीफ को फोर पीसेस में काट लीजिए हर हिस्से को दोनों साइट से काट लीजिए फिर उपर के हिस्से को निकाल लीजिए एलोवेरा के बहुत सारे बेनिफिट्स हैं इसमें वाइटामीन C, वाइटामीन E and बेटा के रोटिन है जो स्कीन को नरिश करता है ये स्कीन को मॉश्टराइज करता है लेकिन ग्रीसी फील नहीं आती एलोवेरा में healing properties है जो sunburn को ठीक करता है ये स्कीन के उपर एक protective layer की तरह काम करता है और ये moisture को लॉप करता है इसमें nutritional qualities और antioxidant तत्वा है जिससे स्कीन जल्दी हील होती है एलोवेरा को मैंने four pieces में काट लिया है पहला है ग्रींजिंग के लिए दूसरा है scrubbing के लिए तीसरा toner के लिए और फोर्थ वाला है मॉश्टराइजिंग के लिए एलोवेरा के उपर थोड़ा सा चावल का आठा या फिर चीनी लीजिए किन को scrub करने के लिए इससे आप पेस को scrub कर सकते हैं एक कंटेनर में अलोवेरा जल को अलोवेरा लिट से एक्स्ट्रैक्ट कीजिए इस अलोवेरा जल से मैं टोनर बनाऊंगी अब इस जल में रोज वाटर मिलाना है मैं टू टी स्पून रोज वाटर मिला रही हैं अब इसमें टू टी स्पून मिन्रल वाटर मिलाएं मिन्रल वाटर ना हो तो आप नॉर्मल वाटर भी मिला सकते हैं सब चीजों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए, फिर एक एम्टी स्प्रे बॉटल लीजिए, इसमें बनाया हुआ मिक्स्चर को डाल लीजिए, इस टोनर को हर बार यूज करने से पहले शेक करना है, इसे आप साथ से दस दिन रेफ्रिजिटर में स्टोर कर सकते हैं, अभी इनक को मैं अपने फेस में अपलाई करने वाले हूँ, फर्स्ट क्लिंजिंग, देन स्क्रबिंग, देन टोनिंग और मॉश्टराइजिग, अलोवेरा से क्लिंजिंग करने के टाइम, आप चाहे तो हनी भी एड कर सकते हैं, अपलाई करने से पहले अपने फेस को धो लीजिए, एक एलोवेरा के पिस को लेके अपने फोरे फेस को मसाज कीजिए, एलोवेरा में मॉश्टराइजिंग तद्वा हैं, इसलिए ये स्किन के लिए बहुत बैने फिशियल है, ये स्किन को हाईप्रेट रखता है और स्किन की एलस्रिसिर्टिसी constitu को इम्परूब करता है इसलिए wrinkles रिमूव होते हैं अलोवेरा स्कीन के pH को restore करता है और स्कीन को deeply moisturize करता है with the help of natural enzymes and essential vitamins ये स्कीन में oxygen प्रोवाइट करता है जिससे स्कीन टीशूस strong और healthy होते हैं अलोवेरा को after shaving lotion के रूप में भी use कर सकते हैं फिर एक weight tissue लेके या फिर cotton के ball को पानी में भीगो के पूरे face को अच्छे से पोच लीजिए ये हो गया आपका easy and homemade cleanser अब दूसरा एक अलोवेरा का piece लीजिए और उसमें चीनी या फिर चावल का आटा डालके अपनी स्कीन को scrub कीजिए अलोवेरा में antioxidant, beta carotene, vitamin E, vitamin C है जो skin को hydrate रखता है और acne और scars के लिए ये बहुत effective है अलोवेरा damaged skin को repair करता है और skin cells को rejuvenate करता है इसके natural cleansing तत्वा सिर्फ sports को ही light नहीं करती इसके साथ साथ skin tone को भी bright करता है पूरे face को एक से दो मिनित के लिए scrub कीजिए scrubbing weekly 2-3 days से जादा नहीं करनी चाहिए अभी face को normal पानी से धोके पोच लीजिए अलोवेरा toner को अपने पूरे face में apply करके year dry कर लीजिए अब fourth piece of aloe vera को अपने face में apply कीजिए अलोवेरा को रात में apply करके सो जाई सुबह उठके आपका skin बहुत fresh और bright दिखेगा इस cleansing, toning और moisturizing process को regular basis पे 15-20 days के लिए follow कीजिए और weekly 2 days scrubbing कीजिए ऐसा करने से आप visible difference पा सकते है अगर आपको मेरे हिंगे जो अच्छा लगा हो तो इससे light ज़रूर कीजिए इस video related कोई भी सवाल हो तो आप उने नीचे comment box करेंगे मेरे इस video को आप आपके friends के साथ share भी कर सकते हैं और मेरे चानल को subscribe करना बिल्कूल मन पूलना आगे से बहुत अच्छ अच्छे videos देखने के लिए अभी के लिए बाबाई, take care